Welcome back friends. आज हम बात करेंगे UGC-NET के बारे में। शिक्षा नीति की तरफ से एक ड्राफ्ट तैयार किया गया है, नोटिस रिलीज़ किया है यूजीसी ने 17 मार्च को पीएचडी एस्पिरेंट्स के लिए खास करके। तो इसी के बारे में आज चर्चा करेंगे, देखेंगे क्या-क्या फ़ायदे हैं। तो इसमें आपके सजेशन या फीडबैक को इनवाइट किया गया है। जो ये ड्राफ्ट रिलीज़ किया गया है उसके लिए यूजीसी की वेबसाइट में नोटिस है और वहीं पे लिंक प्रोवाइड किया गया है, उस पर क्लिक करके आप अपना सजेशन दे सकते हैं। तो बात करते हैं, पीएचडी को डिवाइड किया गया 60% और 40% में। 60% उनके लिए डिवाइड किया गया है जो नेट या जेआरएफ है, वो डायरेक्ट इंटरव्यू देके पीएचडी में एनरोल हो सकते हैं। ये तो था सिंपल फंडा। और फिर 40% उनके लिए है जो कि पहले चला रहा था सिंपल, आपने अंडर ग्रेजुएट करा, फिर आपने पोस्ट ग्रेजुएट करा 55% के साथ, then आप इंटरव्यू दे के आप पीएचडी के लिए एनरोल हो सकते हैं। जो एक सिंपल पहले प्रोसेसर चलता आ रहा है वही है, वो 40% के अंदर आता है। इसके अंदर एमफिल भी है जिसके अंदर आपको 55% चाहिए, लेकिन एमफिल के लिए एक, अ, आपके लिए मेरे पास एक न्यूज़ है कि एमफिल अब डिसकंटिन्यू कर दिया जाएगा न्यू एजुकेशन पॉलिसी के आते ही। डिसकंटिन्यू कर दिया गया, अमान्य नहीं हुआ है, डिसकंटिन्यू कर दिया गया है, ठीक है। अब जो मेन इसमें चीज़ है 40% में वो आता है 4 years of direct UG programme, मतलब जो 4 साल का अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम करता है वो डायरेक्ट पीएचडी में एनरोल कर सकता है। मेन मेन चीज़ें ये है कि किसी का सीजीपीए 7.5% है वो डायरेक्टली पीएचडी में एनरोल कर सकता है। इसमें एक और पॉइंट है मल्टीपल डिसिप्लिनरी। मल्टीपल डिसिप्लिनरी मतलब जैसे कि आपने 2 साल का साइंस करा और फिर आपने कन्वर्ट कर लिया कॉमर्स में, फिर आपने स्विच कर लिया आर्ट्स में, और इसमें मल्टीपल एंट्री और एग्जिट भी है। मीन्स सब्जेक्ट भी आप चेंज कर सकते हैं और बीच में आप गैप भी ले सकते हैं, एंट्री कर सकते हैं, मीन एग्जिट भी कर सकते हैं। तो टोटल जो ड्यूरेशन आपका 4 साल का रहेगा, जब वो कंप्लीट हो जाएगा तो आप एनरोल कर सकते हैं पीएचडी के लिए। एक और चीज़ है, मान लीजिए अगर कोई अंडर ग्रेजुएट के बाद डायरेक्ट पीएचडी नहीं या रिसर्च नहीं करना चाहता, वो पहले मास्टर्स करना चाहता है, तो वो मास्टर्स प्रोग्राम कर सकता है। उसमें उसे मास्टर्स सिर्फ 1 साल की करनी पड़ेगी और वो डायरेक्टली पीएचडी के लिए एनरोल हो जाएगा। और कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है कि पीएचडी का ड्यूरेशन पहले मिनिमम 3 इयर्स था, जो कि अब 2 इयर्स कर दिया गया है और, अ, मैक्सिमम 6 इयर्स ही है। एक्सपीरियंस इंडिविजुअल, ये एक बहुत अच्छा पॉइंट है। एक्सपीरियंस इंडिविजुअल जो है, जो नेट और पीएचडी जिनके पास नहीं है, नेट का सर्टिफिकेट नहीं है या पीएचडी की डिग्री नहीं है। फॉर एग्जांपल अगर मान लीजिए कोई 60 साल का है, वो रिटायर्ड हो गया, ठीक है, तो 60 साल के बाद वो जब रिटायर्ड हो गया तो उसका एक्सपीरियंस है, लेकिन उसके पास नेट का सर्टिफिकेट नहीं है, पीएचडी नहीं है, तो वो भी डायरेक्ट असिस्टेंट प्रोफेसर की जॉब कर सकता है, क्योंकि इसमें इन्होंने मैक्सिमम एज 65 ईयर्स की रखी है। 65 ईयर्स तक कोई भी अप्लाई कर सकता है असिस्टेंट प्रोफेसर की जॉब के लिए। तो ये एक, अ, सेशन था छोटा सा मेरा जो रिलेटेड था UGC-NET के लिए। Thank you so much, आज के लिए इतना ही। बाकी best of luck for the UGC-NET exam.